नमस्कार दोस्तों, मैं bhupendra mishra स्वागत करता हूं आप सभी का अपने ऑनलाइन वीडियो क्लासेस में। दोस्तों, आज के video में आप लोग कम्प्यूटर के बारे में बताऊंगा। ये मेरे कम्प्यूटर के जो लेक्चर चल रहा है उसके ऊपर ये तीसरा video है। इसके पहले मैंने कम्प्यूटर का इंट्रोडक्शन जिसमें इनपुट आउटपुट के बारे में बताया था उसको बताया हूँ। उसके बाद फिर मैंने कीबोर्ड के बारे में बताया हूँ पूरा डिटेल में, और मेन फंक्शन की जिससे क्वेश्चन पूछता है उसके बारे में बताया हूँ। इस video में आप लोग को कम्प्यूटर के विकास के बारे में बताऊँगा, कम्प्यूटर का विकास शुरू से लेकर के अभी तक का। और video को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। video स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल bhupendra mishra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। video अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। और video कैसा लग रहा है आप लोगों को ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है दोस्तों। कम्प्यूटर का विकास, बात करें कम्प्यूटर का इतिहास कब से है तो लगभग तीन हज़ार साल पुराना है कम्प्यूटर का इतिहास दोस्तों। चीन में सबसे पहले अबेकस का आविष्कार हुआ था। अबेकस का आविष्कार कहाँ हुआ है तो चीन में हुआ है। और ये क्या है, अभी अबेकस कहाँ कहाँ यूज हो रहा है तो चीन, जापान और एशिया के कई देशों में इसका गणना करने के लिए उपयोग किया जाता है। बात करें दोस्तों ये अबेकस होता क्या है तो इसमें तार होते हैं और तार के बीच में क्या होता है दोस्तों, फ्रेम लगा रहता है और इन्हीं फ्रेम के बीच में क्या करते हैं, बीच बीच में बीड़ बोलते हैं, पक्की मिट्टी के गोल टुकड़े या गोलियां जिनमें छेद होती हैं, मतलब छेद टाइप का होता है, उसमें गोली होता है और उसके अंदर क्या करते हैं उसी को डाल दिए रहते हैं उसी तार के अंदर, और उसके बाद फिर उसमें जोड़ने में उपयोग किया जाता था। जितना गोली डाल दिए समझ जाओ उतना सामान है अपने पास, ऐसे करके उन लोग जोड़ते थे। बाद में आया दोस्तों सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांस के गणितज्ञ ब्लेज पास्कल ने एक यांत्रिकी गणना यंत्र सन सोलह सौ बयालीस में विकसित किया था। इसे एडिंग मशीन कहते थे। यह केवल जोड़ सकता था। अब अबेकस से थोड़ा सा एडवांस हुए हम लोग जोड़ने के लिए, तो जो ब्लेज पास्कल ने क्या बनाया था, एक गणितीय यंत्र बनाया था, ठीक है। ये क्या करेगा, सिर्फ एडिंग करने का काम करता था। इसी में सुधार करते हुए लेबनीज ने यांत्रिक कैलकुलेटर बनाया था। यह यंत्र लेबनीज ने सन सोलह सौ चौरानवे में पास्कल के कैलकुलेटर में कई सुधार करके बनाया था। ये जो ब्लेज पास्कल ने दोस्तों एडिंग मशीन बनाया ना, उसी में कई सारा सुधार किया इन्होंने लेबनीज ने, और एक यांत्रिक कैलकुलेटर बनाया था। तो सबसे पहले यांत्रिक कैलकुलेटर किसने बनाया है तो लेबनीज ने बनाया था, इसको याद रखिएगा। अब मेन उसके बाद आता है अपना कम्प्यूटर के जनक बोल दीजिए, पिता बोल दीजिए या पितामह बोल दीजिए, कौन है तो चार्ल्स बेबेज। याद रखिएगा कम्प्यूटर के पिता पितामह कौन है तो चार्ल्स बेबेज ही हैं। बात करें दोस्तों चार्ल्स बेबेज के पीछे एक छोटा सा स्टोरी है जो आप लोगों को सुना रहा हूँ। कम्प्यूटर के इतिहास में उन्नीसवीं शताब्दी का प्रारंभिक युग जो है स्वर्ण युग माना जाता है। तो कम्प्यूटर का इतिहास में किस समय का काल जो है स्वर्ण काल माना जाता है तो प्रारंभिक समय, जो उन्नीसवीं शताब्दी का जो प्रारंभिक समय था उसे कम्प्यूटर क्या कहते हैं दोस्तों, स्वर्ण काल कहते हैं। अठारह सौ बाईस में डिफरेंस इंजन का आविष्कार किया गया था जिसका व्यय ब्रिटिश सरकार ने वहन किया था। इसका खर्चा किसने उठाया दोस्तों, ब्रिटिश सरकार ने उठाया था। और इस मशीन में गियर लगे थे और सॉफ्ट लगे थे, गियर और सॉफ्ट लगा था और ये भाप से चलता था। जो पहला कम्प्यूटर बना था दोस्तों बहुत ही बड़ा था। अब सोच लीजिए गियर लगे हैं, सॉफ्ट लगे हैं और भाप से चल रहा है, मतलब एक पूरा इंजन बैठा दिए थे, तो वो क्या होगा, बहुत बड़ा था। आगे देखते हैं 1833 में डिफरेंस इंजन का विकास हुआ था और एक शक्तिशाली मशीन एनालिटिक इंजन तैयार किया गया था दोस्तों। उसके बाद यह मशीन कई प्रकार की गणना करने में सक्षम थी। यह पंच कार्डों पर संग्रहित निर्देशों के समूह द्वारा निर्देशित होकर कार्य करती थी। अब पंच कार्ड क्या होता है आप लोगों को थोड़ा देर बाद बताऊंगा। इसमें निर्देशों को संग्रहित करने के लिए क्षमता थी। इसके द्वारा स्वचालित रूप से परिणाम छापे जा सकते थे, ठीक है। और इनमें क्या किया था दोस्तों, जब ये थे अपने चार्ल्स बेबेज जी काम कर रहे थे तो उस समय एडा एंगस्टा करके एक लेडी थी, उन्होंने क्या किया था, इनका मदद किया था। तो इन्हीं के नाम पर जो विश्व का पहला प्रोग्राम हुआ उनका नाम क्या रखा गया, एडा अंगस्टा। तो विश्व का पहला प्रोग्राम का नाम क्या है दोस्तों, एडा अंगस्टा ही है। और ये क्यों है, क्योंकि जब चार्ल्स बेबेज काम कर रहे थे तो उनको आर्थिक रूप से थोड़ा मदद एडा अंगस्टा ने भी किया था। बात करें दोस्तों पंच कार्ड उपकरण क्या है, तो जोसेफ मैरी जेकार्ड ने सन 1801 में एक मशीन का आविष्कार किया था, इसलिए इसे जेकार्ड्स लूम भी कहते हैं। ये क्या था दोस्तों, पांच मशीन था और जैसे कलर गिराना है ना अपने को या कुछ भी काम करना है तो पांच जैसे उंगलियां हैं तो वो हिलती थी और उसी से मशीन चलता था, मतलब हिलेंगी वो पांचों, उस टाइप का था। तो पंच कार्ड उपकरण का उपयोग किसने किया था, जोसेफ मैरी जेकार्ड ने किया था। बात करें दोस्तों होलेरिथ सेंसर टेबुलेटर, ये क्या है, सन 1890 में कंप्यूटर के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना हुई और वो क्या था दोस्तों, अमेरिका की जनगणना। हॉर्मन होलेरिथ ने एक मशीन बनाया जिसमें पंच कार्डों को विद्युत रूप से संचालित किया गया और इसके द्वारा जनगणना करने में मात्र तीन साल ही लगा था। इसके पहले बहुत ज़्यादा समय लगा था क्योंकि जोड़ने में बहुत प्रॉब्लम होता था। तो इन्होंने क्या किया था, हरमन होलेरिथ ने एक मशीन बनाया था, उसका नाम बाद में रखे थे होलेरिथ सेंसर टेबुलेटर नाम रखा था, ठीक है। तो इसके जोड़ने वोड़ने में आसानी मिला और काम क्या हो गया, बहुत ही जल्दी हो गया दोस्तों। तो ये था मेन। और सन अठारह सौ छियानवे में फिर होलरिथ ने पंच कार्ड यंत्र बनाने का एक कंपनी ही खोल लिया था जिसका नाम क्या पड़ा, टेबुलेटिंग मशीन कंपनी, ठीक है। क्या नाम रखा इन्होंने, होलरिथ ने टेबुलेटिंग मशीन कंपनी नाम रखा था। 1911 में ये जो टेबुलेटिंग कंपनी मशीन था उसका नाम रख दिया गया कंप्यूटर टेबुलेटिंग रिकॉर्डिंग कंपनी। 1911 में इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया दोस्तों, कंप्यूटर टेबुलेटिंग रिकॉर्डिंग कंपनी कर दिया गया है। और 1924 में फिर इसका नाम बदल करके आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन किया गया। तो आईबीएम की स्थापना कब हुआ है, तो 1924 में। आईबीएम का स्थापना कब हुआ है दोस्तों, 1924 में। और इसका पुराना नाम क्या था, तो कंप्यूटर टेबुलेटिंग रिकॉर्डिंग कंपनी था। इसके कारण कंप्यूटर जो है विद्युत यांत्रिकी युग में आ गया था आईबीएम के बाद। और आइकेन और मार्क वन, ये जो है दोस्तों विश्व का पहला विद्युत यांत्रिकी कंप्यूटर है। ध्यान देना, अगर अपने से पूछेगा विश्व का पहला विद्युत यांत्रिकी कंप्यूटर तो वो है आइकेन और मार्क वन। आईबीएम के चार शीर्ष इंजीनियर व डॉक्टर हॉवर्ड आइकेन ने बनाने में मदद किया था। और इसका नाम, आधिकारिक नाम क्या था दोस्तों, तो ऑटोमेटिक सीक्वेंस कंट्रोल कैलकुलेटर। मतलब जो पहला विश्व का पहला कंप्यूटर था विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर, उसका नाम क्या है, ऑटोमेटिक सीक्वेंस कंट्रोल कैलकुलेटर, या उसको आइकेन भी बोलते हैं और उसको मार्क वन भी बोलते हैं दोस्तों।
बाद में इसका नाम रखा गया मार्क वन, मार्क वन रखा गया था। यह छः सेकंड में गुणा कर सकता था और बारह सेकंड में क्या कर सकता था दोस्तों, तो ये भाग कर सकता था। बात करें A B C, Atanasoff Berry computer, ध्यान रखना एटानासोफ बेरी कंप्यूटर क्या है, ये है पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर। आईबीएम और आइकेन ने मार्क वन में कई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का उपयोग करके सन 1945 में एबीसी को बनाया। यह दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है। अगर अपने से पूछेगा इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर पहला कौन सा है तो एबीसी है, और पहला विद्युत यांत्रिकी कंप्यूटर कौन सा है तो मार्क वन या आइकेन भी बोल सकते हैं, ठीक है। वो था दोस्तों क्या अपना विश्व का पहला विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर। और अगर विद्युत इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर पूछेगा तो वो एबीसी है, इस चीज़ को याद रखिएगा। दोस्तों इस चार्ट को अच्छे से देखिएगा, थोड़ा सा आपको हौच पौच लग रहा होगा, लेकिन ये चार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक ही साथ सबको मर्ज करके रखा हूँ एक ही जगह पर। बात करें दोस्तों कंप्यूटर को अब तक पांच पीढ़ियों में बांटा जा चुका है। पहला पीढ़ी 1942 से 1955 तक है, ये अलग अलग पुस्तकों में सन भी अलग अलग मिलता है। पहला पीढ़ी क्या है, उन्नीस सौ बयालीस से उन्नीस सौ पचपन है, फिर उन्नीस सौ पचपन से उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर। बात करें दोस्तों जो पहला पीढ़ी का जो कंप्यूटर था उसमें मुख्य घटक क्या था, तो वैक्यूम ट्यूब का उपयोग होता था, पंच कार्ड का उपयोग किया जाता था, विद्युत और यांत्रिक मशीन का उपयोग किया जाता था। दूसरी पीढ़ी के जो कंप्यूटर था दोस्तों उसमें क्या यूज करते थे, तो उसमें यूज करते थे ट्रांजिस्टर। तीसरा पीढ़ी जो कि उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक है उसमें यूज होता था आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट। जो चौथी पीढ़ी है दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर से लेकर उन्नीस सौ नब्बे तक उसमें यूज करते थे एलएसआई, लार्ज स्केल इंटीग्रेटर। देखो आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट से large scale large scale integrated में आए। और जो पांचवी पीढ़ी है दोस्तों उसमें वो यूज हो रहा है वीएलएसआई, अति बृहद एकीकृत पथ, ठीक है। तो वीएलएसआई अभी यूज हो रहा है, अब यूज होने लगा है यूएलएसआई भी आ गया है, ultra large scale integrator. VLSI और यूएलएसआई भी आ चुका है दोस्तों, अब पांचवी पीढ़ी में ही यूज हो रहा है, ये 1990 से लेकर के अब तक है। बात करें दोस्तों अब हम लोग, ये तो हो गया क्या क्या इसमें मुख्य घटक था। बात करें इनमें स्टोरेज क्षमता के लिए क्या चीज़ यूज किया जाता था, तो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में यूज होता था एकॉस्टिक डिले लाइंस का उपयोग करते थे और बाद में मैग्नेटिक ड्रम का उपयोग करने लगे थे। वो एक के बी तक की मेमोरी को स्टोर करता था पहली पीढ़ी में। दूसरी पीढ़ी में यूज किए हम लोगों ने magnetic core, main memory, tape एवं डिस्क पेरिफेरल मेमोरी का उपयोग करते थे। अब पहले क्या था, पहली पीढ़ी में एक के बी स्टोर हो रहा था, दूसरी के बी में हम लोग सौ के बी तक पहुँचे। तीसरी के पीढ़ी में हम लोग उच्च गति के मैग्नेटिक कोर लार्ज डिस्क का उपयोग करने लगे, अब हम लोग सौ एम बी तक का डाटा स्टोर कर सकते थे। चौथी पीढ़ी में सेमीकंडक्टर मेमोरी का उपयोग होने लगा था, विंचेस्टर डिस्क का उपयोग होने लगा था, दस एम बी से हम लोग एक हज़ार एम बी तक का स्टोर कर सकते थे। और जो अभी का जो दोस्तों वो तो हम लोग कितना भी चाहें उतना स्टोर कर सकते हैं, अभी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है स्टोरेज क्षमता।
बात करें दोस्तों भाषा, तो पहली जो पीढ़ी का जो कंप्यूटर था उसमें मशीन भाषा का उपयोग किया जाते थे या असेंबली भाषा का उपयोग किया जाता था, ठीक है, और सामान्य मॉनिटर होता था। वहाँ पहली पीढ़ी में क्या किए हैं, मशीन लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज का उपयोग करते थे। दूसरी पीढ़ी में उच्च स्तरीय भाषा जैसे Fortran, COBOL, ALGOL, batch operating system, ये सब का उपयोग होता था, ठीक है। क्या हाई लेवल लैंग्वेज स्टार्ट कर दिए थे, फोर्ट्रान और कोबोल का यूज किए रहे हैं और एल्गोल का। जो चौथी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी है दोस्तों, उसमें फोर्ट्रान फोर आ गया है, उसी का एडवांस वर्जन है फोर्ट्रान फोर। कोबोल का भी एडवांस वर्जन था, COBOL time sharing operating system इसमें यूज हो रहा था। इसमें क्या था, operating system batch operating system use हो रहा था, और इसमें क्या हो गया दोस्तों, तो टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया। अब बात करें चौथी पीढ़ी में दोस्तों, तो फोर्ट्रान डबल सेवन आ गया है, फिर पास्कल आ गया था, एडा आ गया था, कोबोल सेवेंटी फोर आ गया था चौथी पीढ़ी में। और पांचवी पीढ़ी में भी यही सब आ जाएंगे, और इसमें अभी हाई लेवल लैंग्वेज और लो लेवल लैंग्वेज सब यूज हो रहा है पांचवी पीढ़ी कंप्यूटर में। बात करें विशेषता दोस्तों, तो जो पहले पीढ़ी का जो कंप्यूटर था वो बहुत बड़ा था, खर्चीला था, केवल वैज्ञानिक उपयोग में ही उपयोग हो सकता था। इस समय के जो कंप्यूटर थे दोस्तों ये थे E D S A C, E D V A, UNIVAC A C, ENIAC, ये सब था। जो दूसरी पीढ़ी का था दोस्तों वो थोड़ा छोटा था, कम खर्चीला था और वैज्ञानिक और व्यावसायिक उपयोग में भी होने लगा था। इस समय आए थे दोस्तों आई बी एम सात सौ, आई बी एम एक सौ चालीस, आई बी एम सोलह सौ बीस, सी डी सी और सी डी सी तीन सौ साठ, ए टी एल एस, ये सब आ गया था। तीसरी पीढ़ी में दोस्तों थोड़ा सा कम खर्चा हुआ, मतलब धीरे धीरे सब कम खर्चा होता जाएगा और ज़्यादा उपयोगी होते जाएगा। और इस समय आई बी एम आ गया था, फिर बाद में एप्पल ओप्पल भी आ जाएगा। चौथी पीढ़ी में एप्पल आ गया था और पांचवी पीढ़ी में तो अभी आप लोग जितना जानते हो पीसी, नोटबुक, ये सब आ जाएगा, ठीक है। अभी का कंप्यूटर तो इतना छोटा हो गया कि अपने जेब में आ जाता है, जैसे कि मोबाइल। दोस्तों वहाँ पर कुछ शॉर्टकट चीज़ आया था, जैसे E D S A C था, तो उसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों electronic delay storage automatic calculator. Full form भी अपने को याद रखते चलना है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, electronic delay storage automatic calculator था। ई डी वी ए सी का होता है electronic discrete variable automatic computer है। यूनिक ए सी का है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर होता है। याद रखिएगा ये सब क्या है, तो इनिएक का ही रूप है। और इनिएक क्या होता है दोस्तों, तो electronic numerical integrated and calculator है। इनिएक का फुल फॉर्म क्या है, electronic numerical integrated and calculator है। फोर्ट्रॉन आया था वहाँ पर, फार्मूला ट्रांसलेशन होता है। COBOL common business oriented language होता है। कोबोल का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज होता है। NC American National Standard Institute होता है, इसका फुल फॉर्म एनसी का। अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं दोस्तों, जैसे कि चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पापा कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, पहली computer program lady Ada Youngster है, जिसने चार्ल्स बेबेज द्वारा निर्मित एनाल एनालिटिकल इंजन के लिए प्रोग्रामिंग किया था। आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसको कहते हैं, तो याद रखिएगा एलन ट्यूरिन को कहते हैं। आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसको कहा जाता है, तो एलन ट्यूरिन को कहते हैं। इनियक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। विश्व की पहली कंप्यूटर बनाने वाली कंपनी कौन सी है दोस्तों? तो आईबीएम को ही माना जाता है। आईसी का आविष्कार उन्नीस में जैक मिल्बी तथा रॉबर्ट नोई ने किया था। किसने किया था? जैक मिल्बी तथा रॉबर्ट नोई ने किया है। आलू के चिप्स के आकार होने के कारण इसको आईसी चिप्स कहते थे दोस्तों। आईसी की सर्किट जो है वो सिलिकॉन और जर्मेनियम की बनी होती है, जो कि अर्धचालक हैं। पहला व्यापारिक कंप्यूटर यूनिवैक है। पहला व्यापारिक कंप्यूटर कौन सा है दोस्तों? यूनिवैक है। ट्रांजिस्टर का आविष्कार उन्नीस सौ सैंतालीस में बेल लेबोरेटरीज के जॉन वार्डिन, विलियम शॉकले और वॉल्टर ब्रेटन ने किया था। बेंगलोर शहर को सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है। विश्व का पहला micro processor Intel hundred Intel hundred है, जिसे कंपनी ने 1970 में बनाया था। ठीक है, पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन है? तो इंटेल ही है। वर्तमान में इंटेल और एएमडी दो ही ऐसी कंपनियाँ हैं जो माइक्रो प्रोसेसर बनाती हैं। माइक्रो प्रोसेसर जो है वो दोस्तों आठ बीट का होता है, सोलह बीट का होता है, बत्तीस बीट का होता है और चौंसठ बीट का होता है। असेंबली लैंग्वेज में मशीन कोड का उपयोग होता है। जब मैं आप लोग को लैंग्वेज बताऊंगा तो असेंबली लैंग्वेज क्या होता है बताऊंगा दोस्तों। video कैसा लगा ज़रूर बताइएगा दोस्तों, video कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये क्या है, ये मेरा पुराना नोट्स है और इसका मेरे पास ना ओरिजिनल कॉपी नहीं था। इसका मेरे जब मैं पढ़ा रहा था तो कोई एक मेरा स्टूडेंट था, वो इसका फ़ोटो कॉपी करवाया हुआ था, तो वो फ़ोटो कॉपी मुझे मिला है, तो मैं उसी में थोड़ा बहुत मतलब पेन से ऊपर में लिख दे रहा हूँ और उसके बाद उसको पढ़ा रहा हूँ दोस्तों। तो ये फ़ोटो कॉपी वाला है मेरा नोट्स। और दोस्तों video अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा दोस्तों, और कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लग रहा है video. video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल bhupendra mishra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। video को लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you.